कुछ ना कहो, कुछ भी ना कहो।
कुछ ना कहो, कुछ भी ना कहो।
गाना नहीं सुनाने वाली हूँ, ये बताने वाली हूँ कि कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको अपनी पार्टनर से कभी नहीं कहनी चाहिए। वो कौन सी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी चाहिए, उन्हें जानना है तो वीडियो को आखिर तक देखिए। नमस्कार, मैं मनोवैज्ञानिक dr.mayurika das biswas और स्वागत है आपका your survival model में। पहली चीज़ जो आपको अपने पार्टनर से नहीं कहनी चाहिए वो है अपने परिवार की वीकनेसेस, कमज़ोरियाँ। मेरे फादर शराब पीकर हमारे घर पे धमाल करते थे, मेरी माँ का किसी और के साथ अफेयर चल रहा है, मेरी बहन घर छोड़ के भाग गई, मेरे घर वालों ने बहुत बड़ी चोरी की है। ये सारी डिटेल्स आपको इमीडिएटली उनको बताने की ज़रूरत नहीं है। रुक जाइए, थम जाइए, जान लीजिए कि आपका रिलेशनशिप कितना गहरा है। जैसे ही आपको कोई मिला है वैसे ही उसके सामने अपनी सारी कमज़ोरियों को खोलने की कोशिश मत कीजिए। पहले जानिए कि वो कितना आपका ईमानदार है, पहले जानिए कि वो कितने प्र-, आपके प्रति समर्पित है, आपका साथ देंगे। थोड़ा समय लीजिए। मैं जानती हूँ कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको अपने पार्टनर को ज़रूर बतानी चाहिए। ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए ज़रूरी है कि उन पुराने ज़ख्मों के बारे में आप अपने पार्टनर को बताएं ताकि वो और अच्छे से आपको समझ पाएँ। लेकिन फिर भी आपको रुकना चाहिए जब तक कि रिलेशनशिप गहरा नहीं हो जाता। मैं कतई ये नहीं कह रही हूँ कि आपको अपने पार्टनर को धोखा देना चाहिए, नहीं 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 नहीं, वो मेरा मतलब नहीं है। आप हमेशा ही अपने पार्टनर को कह सकते हैं कि मेरे बारे में कुछ बातें हैं जो समय आने पे मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगा। दूसरी चीज़ जो आपको अपने पार्टनर को बिल्कुल नहीं बतानी चाहिए वो है अपने एक्स के बारे में बहुत सारी डिटेल्स। अगर वो आपसे पूछे क्या आपका कोई एक्स था, और अगर था तो ज़रूरी नहीं कि आपको झूठ बोलना है, आप कह ही सकते हैं सच कि कोई एक्स था, लेकिन क्या आपको अपने एक्स के बारे में बहुत सारे डिटेल्स उन्हें देने चाहिए? शायद नहीं। ये डिटेल्स आपके पार्टनर को विचलित करेंगे। आपके पार्टनर आने वाले समय में सब चीज़ों को आपके पास्ट के साथ कंपेयर करने लगेंगे कि अरे आप अपने एक्स के लिए तो ये करते थे, मेरे लिए नहीं कर रहे हो, आपके एक्स तो आपसे इससे भी बुरा बर्ताव करते थे, मैंने कुछ कह दिया तो आपको बहुत बुरा लग रहा है। सो बार-बार आपके एक्स के साथ जो भी आपका रिलेशनशिप था उसके साथ तुलना शुरू हो जाएगी, कंपैरिजन।
इसलिए रुकिए, ठहरिए, अपने एक्स के बारे में डिटेल्स देने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप हमेशा कह सकते थे बात बनी नहीं, हम अलग लोग थे इसलिए हम अलग हो गए। अपने एक्स की बुराई करके संतुष्टि पाने की कोशिश मत कीजिए। अपने एक्स के बारे में गॉसिप करके, अपने आप को विक्टिम बना के कुछ विक्टिम वाली सिंपैथी पाने की कोशिश मत कीजिए। अपने आप को पावरफुल बनाइए और अपने रिलेशनशिप में बहुत ही दमदार तरीके से इज्जत मांगिए, रिलेशनशिप में मांगिए खूब ज़्यादा प्यार और दीजिए भी खूब ज़्यादा प्यार। तीसरी बात जो आपको अपने पार्टनर से नहीं कहनी चाहिए वो है, अगर आप मुझसे प्यार करते हैं तो आप मेरे लिए डैश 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 ज़रूर करेंगे। ये एक किस्म का ब्लैकमेल हो गया। अगर तुम मुझसे प्यार करते हो तो तुम मेरे लिए तो कुछ महंगा खरीद ही सकते हो। अगर तुम मुझसे प्यार करती हो तो तुम मेरे मोबाइल का बिल तो भर ही सकती हो। अगर तुम मुझसे प्यार करते हो तो अप, मेरे लिए अपने पेरेंट्स से तो लड़ाई कर ही सकते हो। अगर तुम मुझसे प्यार करती हो तो तुम मेरे लिए अपने घर से छोटी-मोटी कोई चीज़ तो चुरा ही सकती हो मेरे खर्चे उठाने के लिए। अगर आप सामने वाले को कहेंगे कि प्यार के बदले कोई एक्शन चाहिए तो ये तो ब्लैकमेल हो गया। आप अपने प्यार को बेच रहे हो क्या? प्यार के बदले कोई एक्शन डिमांड करना सही नहीं है। हो सकता है आज आपका पार्टनर प्रेशर में आके आपको वो चीज़ दे भी दे, प्रेशर में आके अपना प्यार प्रूफ करने के लिए आपकी डिमांड को पूरी कर भी दे, लेकिन फिर भी आपका पार्टनर लॉन्ग टर्म में इस बात को लेके असंतुष्ट रहेगा और वो असंतुष्टि आपके रिलेशनशिप के लिए अच्छी नहीं होगी। पार्टनर को खूब ज़्यादा प्यार दीजिए, वो ऑटोमेटिकली ऐसे काम करना चाहेंगे जिससे आपको खुशी मिलती है। आप रिलेशनशिप में कोऑपरेशन मांग सकते हैं, लेकिन वो इसलिए क्योंकि आप दोनों एक रिलेशनशिप में हैं, क्योंकि कोऑपरेशन का हक बनता है आपका। लेकिन प्यार के बदले कोऑपरेशन मत मांगिए। कोऑपरेशन इसलिए मांगिए क्योंकि आप कोऑपरेट करते भी हैं। चौथी चीज़ जो आपको अपने पार्टनर से नहीं कहनी चाहिए वो है, तुम मेरी ज़िंदगी में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ हो। ओह हेलो, बिल्कुल ये गलती मत करना। आप खुद अपनी ज़िंदगी के सबसे इम्पोर्टेंट व्यक्ति होने चाहिए। अगर आप अपने पार्टनर को ज़िंदगी का सबसे इम्पोर्टेंट व्यक्ति बना लेंगे और सब चीज़ों को पार्टनर से जोड़ देंगे तो आप अपने पार्टनर को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रहे हैं, भगवान जैसा स्टेटस दे रहे हैं। और फिर जैसे ही वो आपको असंतुष्ट कर देंगे, किसी बात के लिए आपको मना कर दिया, आपकी कोई इच्छा पूरी नहीं की, डिमांड पूरी नहीं की, वैसे ही आपका जो इतना बड़ा एक बबल बन गया है कि आपका पार्टनर महान है, वो फट करके फूट जाएगा। तो इसलिए अपने पार्टनर को अपनी ज़िंदगी का कोर एंड सेंटर मत बनाइए। ऑफ कोर्स आपके पार्टनर इम्पॉर्टेंट है, उनको ज़रूरी इम्पोर्टेंस भी दीजिए, उन्हें खूब ज़्यादा इम्पोर्टेंस दीजिए, लेकिन अपनी ज़िंदगी को सिर्फ अपने पार्टनर के इर्द गिर्द मत रख दीजिए। आप अपने पार्टनर को खुद से भी ज़्यादा प्यार करें तो ये बहुत सुंदर बात है, लेकिन फिर से याद रखिए, आपके पार्टनर आपकी ज़िंदगी का एकमात्र मुद्दा नहीं होने चाहिए। अपनी ज़िंदगी में डिसइन्वेस्ट करना सीखो। बहुत सारी चीज़ें होनी चाहिए जिसमें आपकी एनर्जी जा रही है, बहुत सारी प्रोडक्टिव चीज़ें, पढ़ाई, लोगों से कनेक्ट होना, अच्छा खाना खाना, नई चीज़ों को सीखते रहना, पेरेंट्स के साथ अच्छी रिलेशनशिप बनाए रखना, भाई बहनों के साथ अच्छे तरीके से कनेक्टेड रहना, दोस्त बनाना, बहुत सारे काम है जो आपकी ज़िंदगी में जगह पाने चाहिए। और इनको अगर आप जगह देंगे, शायद पार्टनर के बाद ही जगह देंगे, लेकिन इनको भी जगह दीजिए। ऐसा करने पर आप देखेंगे आपकी ज़िंदगी खूब खुशहाल है। आखिरी चीज़ जो आपको अपने पार्टनर से नहीं कहनी चाहिए वो है, मैं परफेक्ट हूँ, मैं परफेक्ट हूँ, मुझे सब पता है, मैं परफेक्ट हूँ, मेरे हिसाब से ही सब होने चाहिए, मैं परफेक्ट हूँ, मैंने कह दिया ना, बस यही फाइनल है। अगर आप अपने आप को परफेक्ट बना लेंगे तो फिर जान लीजिए आज नहीं तो कल आपके और आपके पार्टनर के बीच बहुत सारे कलेश होने वाले हैं, बहुत सारे झगड़े होने लगेंगे। आप कहेंगे कि आप परफेक्ट हैं और वो चीज़ें आपके पार्टनर को सूट नहीं करेंगी। आप डिमांड करेंगे कि आपकी ही बात मानी जाए, आप डिमांड करने लगेंगे कि आपके हिसाब से ही सारे डिसीजंस लिए जाए, आप ही सारे प्लान्स को डायरेक्शन दे। धीरे-धीरे आपके पार्टनर का अस्तित्व कम होने लगेगा, आपके पार्टनर की अहमियत रिलेशनशिप में कम होने लगेगी, ये आपके पार्टनर को फ्रस्ट्रेट करेगी और वो आपसे दूर होने लगेंगे। इसलिए अपने पार्टनर को कहिए, मुझे आत्मविश्वास है, मैं अच्छा हूँ या अच्छी हूँ, मैं खुद को पसंद भी करता हूँ, लेकिन मैं गलतियाँ भी करता हूँ, मैं परफेक्ट नहीं हूँ, मैं अपनी गलतियों से सीखती हूँ, मुझे गलतियों से सीखना अच्छा लगता है। अगर मेरी कोई गलती हो गई तो मुझे बताइए। हो सकता है इस बात को अभी जो मैं आर्ग्यू कर रही हूँ वो मैं बहुत ज़ोरदार तरीके से आर्ग्यू कर सकती हूँ, लेकिन ये भी हो सकता है कि मेरी आर्ग्यूमेंट में कोई फ्लॉज है या कोई गलती है जो इस वक्त मुझे नहीं दिखाई दे रही है।
I am not perfect. इस बात को मान लेने पे आपकी रिलेशनशिप में जो इंटरडिपेंडेंस है, यानी कि एक दूसरे पर डिपेंड होना है, वो और भी सुंदर तरीके से गहरा हो जाएगा। जब आप मान लेंगे कि आप गलतियां कर सकते हैं तो आपकी रिलेशनशिप बहुत गहरी और रिवॉर्डिंग बन जाएगी। आशा करते हैं ये रिलेशनशिप वाला वीडियो आपको पसंद आया है। आप बार-बार इस चैनल पे आते हैं रिलेशनशिप के बारे में, साइकोलॉजी के बारे में कुछ सीखने के लिए। ये मेरे लिए बहुत मूल्य रखता है। आपके मूल्यवान समय के लिए धन्यवाद।